हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। महत्वपूर्ण सवाल को हल कराने जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट सवाल है। मानव के शुक्राणु की संरचना का वर्णन कीजिए। जो मानव का शुक्राणु है इसकी संरचना का वर्णन कीजिए। एग्जाम में पूछा गया सवाल है, कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, कई बार, इसलिए आप इस प्रश्न को अच्छे से तैयार कर लीजिए। ये देखिए, जो आप संरचना देख रहे हैं ये क्या है? मानव का शुक्राणु है, मानव के शुक्राणु की संरचना है। तो जो शुक्राणु होता है, जो मानव शुक्राणु की संरचना है, इसे तीन भागों में बांटा गया है। तीन भागों में, कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया है। पहला भाग होता है सिर। पहला भाग क्या होता है प्यारे बच्चों? पहला भाग होता है सिर, जिसे शीर्ष भी कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? शीर्ष भी कहते हैं। दूसरा भाग होता है प्यारे बच्चों मध्य भाग। दूसरा भाग क्या होता है प्यारे बच्चों? मध्य भाग। और तीसरा भाग होता है प्यारे बच्चों पूंछ। तीसरा कौन सा भाग होता है? पूंछ होता है। याद रखेंगे, यह शीर्ष भाग हो गया, ये पूरा मध्य खंड है, ये पूरा मध्य खंड है। और नीचे क्या है प्यारे बच्चों? पूंछ है। नीचे का जो हिस्सा, जो नीचे का हिस्सा है वो क्या कहलाता है? पूंछ कहलाता है। यानी प्यारे बच्चों, शुक्राणु की संरचना, जो शुक्राणु की संरचना है वो तीन भागों में विभेदित होती है। मानव शुक्राणु की संरचना को तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहला शीर्ष आता है, जिसे हेड भी कहते हैं। शीर्ष फूला हुआ होता है, खुंडीदार होता है, आप जानते हैं। ये जो शीर्ष है ये फूला हुआ है, आप देख रहे हो प्यारे बच्चों, ये जो शीर्ष है प्यारे बच्चों ये ये फूला हुआ है, खुंडीदार है, फूला हुआ है प्यारे बच्चों, खुंडीदार है। परंतु अनेक जंतुओं के, परंतु अनेक जंतुओं में यह लंबा दंडनुमा होता है। इसमें केंद्रक स्थित होता है। जो शीर्ष भाग होता है इसमें क्या पाया जाता है? केंद्रक पाया जाता है। और केंद्रक में क्या होता है? डीएनए होता है, आनुवांशिक पदार्थ होता है। जो शीर्ष भाग होता है इसमें केंद्रक पाया जाता है और केंद्रक के चारों ओर थोड़ा सा कोशिका द्रव्य होता है। ये जो केंद्रक है इसके चारों तरफ क्या होता है? थोड़ा सा कोशिका द्रव्य होता है। इसके शीर्ष पर गोल्जी काय की बनी एक्रोसोम नामक रचना टोपी की भांति ढकी होती है, जो अंडाणु की भित्ति को नष्ट कर निषेचन में सहायता करती है। यानी कि जो शीर्ष भाग होता है इसके सबसे ऊपर, इसके सबसे ऊपर एक टोपीनुमा संरचना पाई जाती है, एक टोपीनुमा संरचना पाई जाती है जिसे एक्रोसोम कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? एक्रोसोम कहते हैं, एक्रोसोम कहते हैं। और एक्रोसोम से एक एंजाइम निकलता है जिसे कहते हैं हाइलुरोनिडेज एंजाइम। एक्रोसोम से एक एंजाइम निकलता है जिसे कहते हैं हाइलुरोनिडेज एंजाइम। यह जो हाइलुरोनिडेज एंजाइम होता है अंडाणु की भित्ति को नष्ट करता है, जिसके बाद शुक्राणु अंडाणु में प्रवेश करता है।
जो एक्रोसोम है, एक्रोसोम एक्रोसोम से हाइलुरोनिडेज एंजाइम निकलता है। यह हाइलुरोनिडेज एंजाइम हाइलुरोनिडेज एंजाइम अंडाणु की भित्ति को नष्ट करता है, अंडाणु की भित्ति को नष्ट करता है, जिसके बाद जब अंडाणु की भित्ति नष्ट हो जाती है, जैसे मान लीजिए ये अंडाणु है, अंडाणु की भित्ति जब नष्ट हो जाती है, यहाँ से अंडाणु की भित्ति नष्ट हो गई, तब शुक्राणु इसके अंदर प्रवेश करता है। तो अंडाणु की भित्ति को नष्ट करने वाला एंजाइम का नाम है हाइलुरोनिडेज, जो कि एक्रोसोम से निकलता है। और एक्रोसोम की संरचना टोपीनुमा होती है, जो शुक्राणु के शीर्ष भाग में होती है। जो शुक्राणु के किस भाग में होती है प्यारे बच्चों? शीर्ष भाग में होती है। ठीक है my dear student. दूसरा है मध्य खंड। शुक्राणु का जो मध्य खंड भाग होता है, मिडिल पीस होता है, यह केंद्र शीर्ष से पतला होता है, केंद्र से थोड़ा पतला होता है। ये भाग, ये भाग क्या कहलाता है? मध्य खंड कहलाता है। मध्य खंड में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, जो शुक्राणु को ऊर्जा प्रदान करता है तैरने में, शुक्राणु को तैरने के लिए ऊर्जा प्रदान करता है। ठीक है, छोटी सी ग्रीवा द्वारा शीर्ष से जुड़ा होता है। ये जो मध्य खंड होता है छोटी सी ग्रीवा के साथ, यहाँ पे क्या होता है? ग्रीवा होता है। तो ये शीर्ष भाग हो गया, ये मध्य खंड भाग हो गया, तो बीच में क्या होता है? ग्रीवा, यानी कि जो मध्य खंड भाग है ये शीर्ष से जुड़ा होता है ग्रीवा की सहायता से। ठीक है, मध्य खंड में माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के आगे ग्रीवा में एवं पीछे दो तारक केंद्र स्थित होते हैं। और जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है मध्य खंड में, वो क्या करता है? शुक्राणु को तैरने के लिए ऊर्जा देता है। शुक्राणु को तैरने के लिए, शुक्राणु को तैरने के लिए ऊर्जा देता है, शुक्राणु को तैरने के लिए ऊर्जा देता है। लास्ट भाग है प्यारे बच्चों पूंछ। पूंछ प्रायः लंबी, कोड़ेनुमा और अत्यधिक क्रियाशील, यानी कि अत्यधिक गतिशील होती है। पूंछ द्वारा शुक्राणु तरल माध्यम में तैरता है। ये जो पूंछ है प्यारे बच्चों, ये जो आप पूंछ देख रहे हो, पूंछ के द्वारा ही शुक्राणु क्या करता है? तरल माध्यम में तैरता है। ठीक है, तो प्रश्न पूछा जाता है शुक्राणु का अंतिम भाग का नाम बताइए, तो शुक्राणु का अंतिम भाग पूंछ कहलाता है। शुक्राणु का अंतिम भाग क्या कहलाता है? पूंछ कहलाता है। ठीक है my dear student. और शुक्राणु में कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। सिर होता है जिसे शीर्ष भी कहते हैं, मध्य भाग होता है, पूंछ होता है। केंद्रक कहाँ पाया जाता है? सिर भाग में। केंद्रक कहाँ होता है? सिर भाग में होता है। और केंद्रक में क्या होता है? आनुवंशिक पदार्थ डीएनए होता है। एक्रोसोम कहाँ पाया जाता है? एक्रोसोम भी शीर्ष भाग में पाया जाता है। एक्रोसोम किसका बना होता है? एक्रोसोम गोल्जी काय का बना होता है। हाइलुरोनिडेज एंजाइम स्रावित करता है। मध्य भाग में क्या पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। ठीक है, पूंछ क्या करता है? तैरने में मदद करता है। और तैरने के लिए ऊर्जा कहाँ से मिलती है? माइटोकॉन्ड्रिया से मिलती है। ठीक है प्यारे बच्चों, ठीक है my dear friend. और शुक्राणु क्या होते हैं? अगुणित होते हैं, याद रखेंगे। शुक्राणु क्या होते हैं? अगुणित होते हैं। और शुक्राणु क्या होते हैं प्यारे बच्चों? नर युग्मक होते हैं। क्या होते हैं? नर युग्मक। कितने गुणसूत्र होते हैं? तेईस गुणसूत्र होते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, मिलते हैं नई वीडियो में।
अच्छे क्वेश्चन के साथ इन क्वेश्चन को आप जरूर तैयार करें, यही बार-बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। Thank you so much.
If you enjoyed this video, like and subscribe to our YouTube channel and share it with your friends. Join our 100% free learning community on the Noon app. Download now.